Hello everyone, good morning. कैसे हो आप लोग? वेल गुड मॉर्निंग तो पता नहीं कि वीडियो अपलोड होने का समय क्या होगा, बट क्योंकि मैं मॉर्निंग में रिकॉर्ड कर रही हूँ that's why good morning to all. And आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा Partnership accounts. ठीक है, Partnership को स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहले तो समझ जाओ कि Partnership में सबसे पहले हमें क्या समझना है। तो यस, आज का जो क्लास है वो एकदम बेसिक होने वाला है। मतलब आप Partnership के इंट्रोडक्शन को समझोगे तो आपका जो चैप्टर है वो जल्दी जल्दी मेंशन करते हैं। So the chapter is fundamental of accounting. तो नोट कर लो, fundamental of accounting, sorry accounting नहीं, Partnership लिखोगे, fundamental of Partnership. ठीक है, I just hope कि आप सभी एकदम रेडी हो मेरे साथ क्लास को स्टार्ट करने के लिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जानते ही हो कि हमें बेसिक समझना है, तो मैं बुक से पॉइंट्स देखूंगी because सारे पॉइंट्स मेरे माइंड में अटकते नहीं हैं, तो पॉइंट्स तो देखना बनता है। आपके एनसीईआरटी बुक में ना accounting for Partnership basic concept करके लिखा हुआ है चैप्टर, जो कि आपका chapter no. 2 है, क्योंकि 1 में तो एनपीओ है ना। आप मुझे सबसे पहले कमेंट करके बताओ कि कितनों ने क्लास इलेवेंथ को बहुत अच्छे से पढ़ा है, बताओ जल्दी जल्दी। बता दिया? अब क्लास इलेवेंथ को जिन्होंने बहुत अच्छे से पढ़ा है उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है, वेल वेरी गुड। और जिन्होंने नहीं पढ़ा है, मैं क्या बताऊं, अब मैं वैसे ही पढ़ाऊंगी जैसे कि आपको नहीं आता है। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो, fundamental of Partnership हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, मतलब अभी हम लोग Partnership के बारे में समझेंगे। तो Partnership का मतलब क्या है? तो Partnership का मतलब इन हिंदी वी से इट साझेदारी। क्या बोलेंगे? साझेदारी, मतलब साझेदार जब बनते हैं, ठीक है, किसी भी चीज़ में साझा करते हैं, किसी भी चीज़ को शेयर करते हैं, तो वहाँ पे Partnership फॉर्म होता है। बट इन क्लास इलेवेंथ हमने सोल प्रोप्राइटरशिप के बारे में समझा था, ठीक है, सोल प्रोप्राइटरशिप के बारे में समझा था। तो इसमें क्या क्या हमने पढ़ा था? तो हमने इसमें अकाउंटिंग, अ, मतलब इसके जो बिजनेस ट्रांजेक्शन्स उसको पहले हमने रिकॉर्ड करा, रिकॉर्ड करने के बाद उसके जर्नल एंट्रीज करे, जर्नल एंट्रीज करने के बाद ट्रायल बैलेंस बनाया, ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद trading and profit and loss account बनाते थे, और फिर हम लास्ट में बैलेंस शीट बनाते थे, बनाते थे ना। तो यहाँ कुछ अलग है नहीं, यहाँ भी कुछ वैसे ही प्रोसेस चलने वाला है, बट इसमें थोड़ा सा चेंज है, क्योंकि सोल प्रोप्राइटरशिप में आपने इसके क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स को समझा था कि there will be only one owner, one owner, right, वहाँ पे बस एक ऑनर होगा। सेकेंडली आपने समझा कि फुल प्रॉफिट जो है वो इनका होगा, प्रॉफिट पे किसी का हक नहीं होगा। थर्ड आपने समझा कि इनके पास अनलिमिटेड लाइबिलिटी है, अनलिमिटेड लाइबिलिटी है, ठीक है। फोर्थ आपने समझा कि कि इसमें जो कैपिटल है वो यही बस लेकर आएंगे, ठीक है, कैपिटल में किसी का हाथ नहीं होगा। अगर कोई रिस्क वगैरह है तो ये भी खुद से रखेंगे, रिस्क या लॉस को ये खुद ही बियर करेंगे अकेले सोल प्रोप्राइटर। इसमें बस एक अकेला आदमी के बारे में हम लोग समझ रहे थे, लेकिन अब, अब हमारा ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल चेंज हो चुका है। अब हम लोग सोल प्रोप्राइटरशिप के बारे में ना पढ़ के Partnership के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो ये समझना होगा कि Partnership होता क्या है, ठीक है। तो partnership is nothing when two or more than two person come together and join their hands to share profit and losses equally, then this is called partnership. मतलब जब दो या दो से अधिक लोग, दो हो सकते हैं मिनिमम और मैक्सिमम, जैसे इंडियन अकाउंट, इंडिया में मतलब मैक्सिमम नंबर्स जो है वो नहीं डिफाइन किया गया था, but according to companies miscellaneous rule, ठीक है, कंपनीज मिसलिनियस रूल के अनुसार मैक्सिमम नंबर जो है वो 50 है, ठीक है। कितने हैं maximum number of partners? 50। According to, लिख लो यहाँ पे, अकॉर्डिंग टू, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, according to companies, companies miscellaneous rule, according to companies miscellaneous rule, ठीक है। मिनिमम तो पता है कि मिनिमम कम से कम दो होने चाहिए तभी Partnership फॉर्म होगा, अदरवाइज नहीं होगा। एंड मैक्सिमम जो है वो 50 होंगे, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलो अब यहाँ तक तो ठीक है। Partnership क्या है मैंने बता दिया कि when two or more than two persons come together and join their hands to share future profits and losses and risk in the same business और in the same thing, then this is called partnership, ठीक है। अब ये नहीं कि अलग-अलग, सेम थिंग में। अब Partnership का क्या मतलब है? अब अगर कोई दो लोग मिलके अपना प्लॉट, जमीन खरीदे हैं, ठीक है, और जमीन खरीदने के साथ-साथ क्या वो पार्टनर बन गए? नहीं, वो तो बस एक जमीन को साथ में खरीदे हैं। They will called joint owner of the land, joint owner of the plot, but they will not be said as partner. But if अगर उसका यूज कोई वो बिल्डिंग बना दी और अब उससे जो पैसा आ रहा है वो प्रॉफिट दोनों इक्वली इक्वली शेयर कर रहे हैं, then they are said to be partners, ठीक है, तब वो पार्टनर्स कहलाएंगे। और अगर, अ, वो मतलब प्रॉफिट आपस में शेयर नहीं कर रहे, कोई एक ही रख ले रहा है, तो फिर वो पार्टनर नहीं है, ठीक है। प्रॉफिट में इक्वली मतलब प्रॉफिट में हिस्सा मिलना चाहिए तभी वो पार्टनर्स है।
ठीक है, दैट्स इट, ये समझ में आया। अब देखो हमें क्या करना है कि Partnership क्या होता है समझ गया कि when two और more than two persons join their hands to share their future profits then they are said to be in partnership. But जब दो या दो से अधिक पार्टनर, ठीक है, मान लो कि दो या दो पार्टनर, सॉरी, दो पार्टनर्स हैं, ठीक है, और ये दोनों पार्टनर मिल गए, दोनों ने हाथ मिलाया, तो यहाँ पे जो फॉर्म हुआ, जो जिस टाइप का बिजनेस यहाँ पे फॉर्म हुआ है, इस बिजनेस को हम लोग बोलते हैं फर्म। क्या बोलते हैं? फर्म। ठीक है, इस बिजनेस को हम लोग फर्म बोलते हैं। मतलब जब दो या दो से अधिक पार्टनर्स जो बिजनेस करते हैं, मतलब जब पार्टनर्स साथ में मिलकर बिजनेस करना स्टार्ट करते हैं तो उसे हमें फर्म बोलना होता है। क्या बोलना होता है? फर्म। उसे हम क्या बोलेंगे? फर्म बोलेंगे। अब हमें यहाँ पे समझना है कि फर्म समझ में आ गया, the business type when partners join and starts, this is called firm. अब हमें समझना है कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स, मतलब अभी तो Partnership के बारे में समझ रहे थे, सोल प्रोप्राइटरशिप के बारे में तो जान लिया। अब Partnership के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, तो Partnership के जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, सबसे पहला कि इसमें दो लोग तो एकदम होंगे ही होंगे, तो लिख दो भाई टू और मोर देन टू पर्सन्स, मतलब दो या दो से अधिक लोग होंगे तभी Partnership होगा। कभी एक पर्सन के साथ, मतलब कोई एक इंसान अगर बिजनेस स्टार्ट करे तो Partnership नहीं, सोल प्रोप्राइटरशिप हो जाएगा, जो कि हमें अभी नहीं समझना है, हमें Partnership को समझना है। ओके, सेकंड, इनके बीच में एग्रीमेंट बनेगा। ठीक है, देखो अभी मैं बस एक्सप्लेन कर रही हूँ, नोट्स भी मैं प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है, नोट्स मैं एज अ, मतलब मैंने नोट्स लिख रखा है, मैं उसे भी आपको प्रोवाइड करूंगी। अब देखो क्या है, एग्रीमेंट होना चाहिए। अब कभी ऐसा हो सकता है कि दो लोग साथ में मिलके काम करें और उनके बीच में कुछ ना हो, कोई अनबन कभी ना हो? इम्पॉसिबल। भले ही शुरुआत के दस साल पाँच साल कुछ ना हो, लेकिन बाद में सब अपने रूप दिखाई देते हैं। तो यहाँ पे क्या है, देखो एग्रीमेंट होना बहुत इंपॉर्टेंट है कि दो लोग आपस में अगर बिजनेस कर रहे हैं तो क्योंकि वो फ्यूचर में अब पार्टनर होने वाले हैं, फ्यूचर में सारे प्रॉफिट्स लॉसेस को शेयर करने वाले हैं, तो कोई डिस्प्यूट ना हो, इसलिए उनके बीच में एग्रीमेंट बनता है। ठीक है, क्या बनता है? एग्रीमेंट। देखो क्या है, Partnership is the result of an agreement between two और more than two persons to do business and share its profits and losses. The agreement becomes the basis of relationship between partners. मतलब दो पार्टनर का बीच में जो एग्रीमेंट बनता है वो भी Partnership को फॉर्म करने में एक बेसिक, अ, भूमिका निभाता है। ठीक है, मतलब एग्रीमेंट होना चाहिए, बिना एग्रीमेंट के नहीं होगा भाई, कुछ नहीं होगा। साथ में आ गए बस बिजनेस स्टार्ट कर दिए तो भी ठीक है, बट आपस में चाहे ओरली एग्रीमेंट हुआ हो कि चलो भाई तुम पचास हज़ार लगाओ मैं पचास हज़ार लगाता हूँ, उसके बाद बिजनेस चलेगा, जो प्रॉफिट होगा हम बांट लेंगे, तो ये भी एक तरह का एग्रीमेंट ही हुआ, बस वो रिटर्न में नहीं है। ठीक है, अब देखो ये हो गया, समझ आ गया। अब हमें समझना है इसमें कुछ बिजनेस होना चाहिए।
ठीक है, मतलब दो पार्टनर साथ आए तो कुछ उनका बिजनेस होना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि दो लोग साथ आ गए मार्केट जाने के लिए तो पार्टनर बन गए, अब मार्केट में कुछ खरीद के उन्होंने बेच दिया तो उन, उससे जो प्रॉफिट हुआ दोनों ने बांट लिया तो वो पार्टनर बन गए। नहीं, ऐसा नहीं है, वो बिजनेस होना चाहिए। बिजनेस मीन्स मैंने क्लास इलेवेंथ में आपको बताया था कि बिजनेस का मतलब है कि वो रेगुलर बेसिस पे होना चाहिए, उससे प्रॉफिट मिलना चाहिए। तो प्रॉफिट एक बार मिल गया तो बिजनेस हो गया, नहीं, वो रेगुलर बेसिस पे होना चाहिए। इनका the partnership should have carry at least one business to form partner, to form, to form a partnership firm. ठीक है, पार्ट, फर्म में या पार्टनर्स जो हैं वो एटलीस्ट एक लीगल बिजनेस को फॉलो करें, लीगल बिजनेस को स्टार्ट करें, जिनका प्रॉफिट वो रखें, आपस में डिस्ट्रीब्यूट करें, जिनके लॉस को बियर करें, जहाँ पे वो कैपिटल लगाएं, तो वो यहाँ पे एक बिजनेस होना चाहिए। थर्ड आप लिख सकते हो म्यूचुअल एजेंसी या म्यूचुअल रिलेशनशिप भी आप लिख सकते हो। ठीक है, म्यूचुअल एजेंसी का मतलब कि म्यूचुअल होंगे, ऐसा नहीं है कि मेरा है मेरा है मेरा मेरा करके लड़ाई कर लें, नहीं, ये नहीं होना चाहिए। दोनों का जो भी पार्टनर्स हैं, दो या तीन जितने भी पार्टनर्स हैं, सबके बीच में म्यूचुअल रिलेशनशिप होना चाहिए, सब एक दूसरे के प्रति म्यूचुअल हों। ठीक है, म्यूचुअल समझते हो ना, म्यूचुअल मतलब सपोर्टिंग एक दूसरे के प्रति। ठीक है, आपका जो बिजनेस है वो, जो प्रॉफिट है वो आपस में सबको बांटें। ठीक है, म्यूचुअल रिलेशनशिप होना चाहिए, समझ, समझ जाओ। अब यहाँ पे आता है शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट, मतलब जो प्रॉफिट होगा वो प्रॉफिट को दोनों बांटेंगे। दस हजार प्रॉफिट हो रहा है तो ये बंदा और ये बंदा दोनों मिलके लेके जाएगा, एक कोई नहीं रखेगा। ठीक है, तो उनके बीच में प्रॉफिट शेयर होना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि सिर्फ प्रॉफिट, लॉस अगर हुआ है तो भी यही दोनों भरपाई करेंगे, कोई बाहर से आके नहीं देने वाला, पार्टनर्स ये देगा कौन। ठीक है, लॉस भी यही बांटेंगे। और इसमें आप लिख सकते हो, ठीक है, sharing of profit, sharing of profit है। अब देखो जो लास्ट हम एक और समझते हैं, छह पॉइंट समझना था, तो एक हमारा है लायबिलिटी। ठीक है, लायबिलिटी मतलब, अ, फर्म में लायबिलिटी क्या है बिजनेस की। देखो अब यहाँ पे सोल प्रोप्राइटरशिप में भी लायबिलिटी के बारे में मैंने बोला थर्ड पॉइंट में कि इसमें अनलिमिटेड लायबिलिटी होता है, मतलब एक ही इंसान जो है वो मिल, एक ही इंसान काम कर रहा है तो उसी पे ना लायबिलिटी आएगा कि कोई और आके काम करेगा नहीं। तो यहाँ पे किसके ऊपर लायबिलिटी आएगा, पार्टनर्स के ऊपर। बट पार्टनर्स का लायबिलिटी जो है वो बिजनेस के लायबिलिटी से चेंज नहीं है, पार्टनर्स का लायबिलिटी जो है वो बिजनेस के लायबिलिटी के साथ चलता है। मतलब अगर बिजनेस का कोई डेट है तो वो पार्टनर के पर्सनल एसेट्स से पे हो सकता है। ठीक है, तो ये कुछ इसके, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स थे। ठीक है, आप कैरेक्टरिस्टिक्स बोलो या फीचर्स बोलो, फीचर्स ऑफ Partnership. ठीक है, ये है फीचर Partnership के। अब हमें ना कुछ और समझना है, तो देखो हम सोल प्रोप्राइटरशिप तो पढ़ नहीं रहे, तो सोल प्रोप्राइटरशिप को क्लीन कर देती हूँ। अब हमें समझना है एक, मतलब अभी तो बहुत सारे पॉइंट है, एक पॉइंट को क्या बताऊँ। अभी हम समझेंगे partnership deed के बारे में। अब जो हमारा टॉपिक आता है दिस इज partnership deed. तो देखो अभी मैंने बोला कि पार्टनर्स जो हैं वो ऐसे ही साथ में नहीं आएँगे, उनको साथ में आने के लिए एटलीस्ट एग्रीमेंट होना चाहिए, मैंने बताया ना। तो एग्रीमेंट शुड बी रिटर्न और ओरल। अगर ओरल एग्रीमेंट हो रहा है तो भाई कोई भरोसा है नहीं, वैसे इतना मतलब कलयुग चल रहा है तो कुछ भी हो सकता है। तो ओरल एग्रीमेंट से बचो सारे लोग, कहीं भी कोई भी तरह का Partnership हो आपका, ठीक है, बचो उससे। आपका जो Partnership है वो रिटर्न होना चाहिए, मतलब आपका जो एग्रीमेंट है वो रिटर्न होना चाहिए, रिटर्न, ताकि सामने वाला बदलने ना पाए, ठीक है। तो देखो यहाँ पे, हाँ ये एक तरह का सिक्योरिटी भी है आपके लिए। यहाँ पे क्या है देखो कि जब भी आपका जो पार्टनर्स हैं जो भी एग्रीमेंट करते हैं उस एग्रीमेंट को जब वो रिटर्न में नोट कर लेते हैं, that time this bond is called partnership deed, ठीक है। इस बॉन्ड को हम लोग बोलते हैं partnership deed. Okay, you can write it, the document which contains all the rules and regulations और agreement of the partners to form a business और partnership firm, this is, this bond is called partnership deed, ठीक है। चलो तो मैं इसे लिख देती हूँ, आप इसे लिखोगे, ठीक है। लिखो अ डॉक्यूमेंट और बॉन्ड, ठीक है, अ डॉक्यूमेंट विच कंटेन्स, मतलब ऐसा document which contains terms and condition, terms and condition of partnership, ठीक है, Partnership पूरा लिख लेना, partnership among terms and conditions of partnership agreed by partners, मतलब पार्टनर्स के द्वारा ही बनाया गया है, ये पार्टनर्स अपने से एग्री होके बनाया, कोई तीसरा आके नहीं बनाया, ठीक है। Agreed by partners, this agreement और डॉक्यूमेंट, ठीक है, जो भी लिखोगे, document is called partnership deed. अब यहाँ पे ये जो एग्रीमेंट बन गया, ठीक है, तो इसमें क्या क्या आएँगे, तो इसमें आएँगे कि कौन से पार्टनर को सैलरी रेम्यूनरेशन क्या मिलने वाला है, ठीक है, कौन से पार्टनर को सैलरी मिलेगा, रेम्यूनरेशन मिलेगा या कमीशन मिलेगा, ठीक। दूसरी बात आ गई कि पार्टनर्स को अगर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा तो कितने रेट से मिलेगा, एट, एट द रेट, जो भी रेट होगा, ठीक है, कितने रेट से मिलेगा। अगर पार्टनर से फर्म इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग ले रही है तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का क्या रेट होगा, ठीक है। उसके बाद कि पार्टनर्स कितने कितने कैपिटल लगाएँगे, पार्टनर्स का नाम मतलब नेम, एड्रेस, और क्या, business type, profit sharing ratio, ठीक है, ये सारे आपके partnership deed में बनाए होते हैं।
ठीक है, ये हो गया आपका partnership deed. अब एक केस आता है, आपको इसमें पढ़ना होता है कि what if partnership deed is silent, मतलब partnership deed बंद है, partnership deed हुआ ही नहीं है, बंद का बात नहीं है यहाँ पे, मतलब पार्टनर जो है वो कोई डीड बनाया ही नहीं है, बस साथ में आ गए और बिजनेस करना स्टार्ट कर दिया, अंधा विश्वास कर लिया एक दूसरे पे, और अब इनके बीच में हो गया भाई डिस्प्यूट। अब इस डिस्प्यूट को लेके गए वो कोर्ट में सॉल्व करने के लिए, तो कोर्ट तो उसके डॉक्यूमेंट्स को देखेंगे ही, तो कोर्ट जब देखेगी कि उसके डॉक्यूमेंट्स में partnership deed है ही नहीं, तो फिर वो प्रॉफिट का क्या करेगी, उन कौन से पार्टनर को सैलरी देगी, किसको नहीं देगी, किसको रेम्यूनरेशन देगी, क्या करेगी, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना चार्ज होगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कितना चार्ज होगा, एक और होता है interest on loan, interest on loan कितना चार्ज होगा, कैपिटल कितना लगाए थे पार्टनर्स, किसका क्या नाम है, बिजनेस का क्या टाइप है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या है उनके बीच में, इंटरेस्ट ऑन लोन का क्या क्राइटेरिया है, कुछ उन्होंने बनाया ही नहीं तो, अ, जो कोर्ट है वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेगी भाई प्रॉफिट। तो इसके लिए भी रूल है, चलो उसे समझते हैं। I hope कि ये आपको समझ में आ गया, ठीक है। देखो, जब partnership deed जो है वो साइलेंट होता है, इसे हम लोग बोलते हैं when partnership deed is silent, when partnership deed is silent, जब partnership deed जो है वो साइलेंट है, ठीक है, साइलेंट मतलब बनाया ही नहीं, ठीक है। सबसे पहली बात कि अगर पार्टनर्स के बीच में कोई भी partnership deed तैयार नहीं हुआ है और उनके बीच में डिस्प्यूट हुआ है, वो गए हैं कोर्ट में, तो अल्टीमेटली लॉस उन्हीं को होने वाला है। कैसे? देखो, इनमें से किसी भी पार्टनर को नो सैलरी, किसी भी पार्टनर को कोई सैलरी नहीं मिलेगा, कोई भी कमीशन नहीं मिलेगा, कोई भी वेजेस नहीं मिलेगा। अब पार्टनर्स बोलेंगे कि भाई मैं तो ओवर टाइम काम कर रहा था फर्म में, मैं तो सबसे ज़्यादा काम किया हूँ, मैंने तो सबसे ज़्यादा काम किया है, तो क्या मुझे सैलरी दो, मुझे एक्स्ट्रा काम करने के बदले में कमीशन दो, मुझे वेजेस चाहिए। तो भाई नहीं होगा, ऐसा नहीं होता है। अगर आपके डीड में है तभी मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा, ठीक है। दूसरी बात, किसी भी पार्टनर को ना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देने हैं, मतलब सॉरी, ना किसी, किसी भी पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मिलेगा, कोई भी रूल नहीं बना है, कोई भी रूल नहीं बना है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, ठीक है। अगर उन्होंने डीड में लिख रखा है कि सारे पार्टनर्स को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा एट सम रेट, तब मिलेगा, अगर नहीं लिख रखा तो कुछ नहीं मिलेगा। थर्ड, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी नहीं लगेंगे पार्टनर्स के, नो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, सब में नो लिख देना फ्रंट में, ठीक है, मतलब पहले में नो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, मतलब अगर पार्टनर्स जो है वो फर्म में से कुछ पैसे निकाल के अपने घर में यूज करने के लिए लेगा, विड्रॉ कर लिए, तब भी कोई दिक्कत नहीं है, उनको इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं देने होंगे, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी उनका नहीं लगेगा। फोर्थ नंबर है आपका कि किसी भी पार्टनर को क्या किसी भी पार्टनर को बहुत ज़्यादा प्रॉफिट और किसी को बहुत कम प्रॉफिट ये मिल जाएगा, राइट? वाह, बहुत मज़ा आ जाएगा। आप Partnership में आओगे और आपको मिल जाएगा एकदम फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट और बाकी, बाकी के जो पार्टनर्स होंगे उनको twenty five, twenty five percent मिलेगा। बहुत अच्छा होगा, राइट? वाह, ग्रेट। क्या ऐसा होगा? नहीं होगा ऐसा। आप स्पेशल थोड़ी हो ना, मैं हूँ। सभी पार्टनर्स को इक्वली प्रॉफिट मिलेंगे, इक्वली प्रॉफिट जो भी होगा इक्वली बांटा जाएगा, या लॉस भी है तो इक्वली बांटा जाएगा। Profit and losses to be shared equally, बराबर, ना कोई ज़्यादा है ना कोई कम है, क्योंकि भाई कानून के नज़र में तो सब बराबर हैं। कहीं कहीं हो जाता है ऊपर नीचे, कोई बात नहीं, मैनेज करना होता है। देखो फिफ्थ नंबर में है आपका कि अगर किसी पार्टनर ने लोन दे रखा है, ठीक है, मान लो कि ये जो दो पार्टनर्स थे हमारे खूबसूरत से, ठीक है, ये जो दो पार्टनर्स थे हमारे, इन दोनों ने लोन दिया फर्म को फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का। तो पार्टनर लोन दे रहा है, लेकिन फर्म के लिए लोन जो है वो कैपिटल नहीं है, वो लोन है, तो फर्म को उस पर इंटरेस्ट देना पड़ेगा। और पार्टनर, पार्टनर है इसलिए, बाहर के होते तो, तो इंटरेस्ट लेते ना, तो लोन मान, लोन फर्म जो है लोन पे इंटरेस्ट देती है, ठीक है। तो इंटरेस्ट ऑन लोन जो है वो at the rate of six percent per annum मिलेगा, मतलब छः परसेंट के रेट से मिलेगा अगर पार्टनर है तो, अदरवाइज कुछ नहीं, क्योंकि बाहर का लोग होगा वो तो पहले ही डिसाइड कर लेंगे कितना परसेंट पे देंगे, नहीं तो नहीं देंगे, राइट ना। लेकिन यहाँ पे सिक्स परसेंट पर एनम के रेट से मिलेगा इंटरेस्ट ऑन लोन, ठीक है। I just hope कि आपको समझ में आ रहा है कि जब partnership deed साइलेंट हो, मतलब जब partnership deed नहीं बना होगा तब पार्टनर्स क्या करेंगे, तो उनको ये मिलेगा, ठीक है, सैलरी नहीं मिलेगा, कमीशन नहीं मिलेगा, वेजेस नहीं मिलेंगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी नहीं मिलेगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी नहीं मिलेगा, प्रॉफिट एंड लॉस जो है इक्वली शेयर होंगे और उनका इंटरेस्ट अगर उन्होंने दे रखा है तो उन्हें सिक्स परसेंट पर एनम के रेट से मिलेगा। और ये किसके अकॉर्डिंग, ये जो पढ़ रहे हैं ये रूल कौन बनाया है, तो according to the rule accounting sorry partnership Indian partnership act 1932 का रूल है ये कि किसी भी पार्टनर को जब partnership deed साइलेंट हो तो ये सभी चीजें होंगी, ठीक है। तो देखो आज के क्लास में Partnership के इंट्रोडक्शन को समझा, Partnership के फीचर्स को समझा एंड, uh, partnership deed को समझा, एंड फोर्थ में हमने समझा कि what will we do if the partnership deed is silent, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे कि कौन-कौन से accounts प्रिपेयर होते हैं, कैसे किए जाते हैं और भी बहुत कुछ। ये चैप्टर हमारा बहुत वाइड है एंड ये एकदम बेसिक है Partnership का। ये चैप्टर कंप्लीट हो गया, उसके बाद तो भाई Partnership में बल्ले बल्ले है, आप बहुत अच्छे से समझ जाओगे, ठीक है। बहुत इजी एंड इंटरेस्टिंग चैप्टर, मन बहुत करेगा इसे सॉल्व करने का, मतलब मज़ेदार चैप्टर है, बहुत मज़े से पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये समझ में आया। और हाँ, किसी भी चीज़ को बर्डन के रूप में मत पढ़ना, प्रैक्टिकली लेना तो बहुत मज़े से समझ में आएगा। तो नेक्स्ट क्लास में हम और भी इंटरेस्टिंग वे में इसे समझेंगे। आज की क्लास में इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, have a good day and do like the video अगर पसंद आए तो। Bye bye.